Welcome to my channel. आज मैं एक बहुत ही अच्छी केक की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि मैंने बनाया है सूजी से और इसमें मैंने डाला है आम का पल्प। मैंगो के साथ सूजी वाला केक बहुत ही अच्छा बनता है और इसमें मैंने गुड़ डाला है, इसीलिए इसका कलर थोड़ा सा डार्क आया है। आप चाहो तो इसमें चीनी मिला के बनाओ तो बिल्कुल येलो आता है और बहुत ही स्पंजी बना है ये। देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा रहता है और इसमें ज़्यादा कुछ सामान लगता भी नहीं है, बहुत कम सामान में ये बनता है। तो देखते हैं इसमें मैंने क्या-क्या लिया हुआ है। सबसे पहले तो ये मैंने दो कप सूजी लिया हुआ है, चाय की कप की नाप लिया है मैंने, और उसके साथ एक कप गुड़ लिया है, एक कप कुकिंग ऑयल लिया है और थोड़ी सी इलायची का पाउडर, एक आम का पल्प लिया हुआ है और तीन चम्मच दही लिया हुआ है और साथ में एक दस रुपये वाला मिल्क का पैकेट लिया है मिल्क पाउडर का। और इसमें मैं बाद में ऐड करूँगी सोडा और बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा मिल्क। तो सबसे पहले मैं तेल ले रही हूँ जो एक कप लिया हुआ है और साथ में मैं गुड़ ऐड कर रही हूँ। गुड़ और तेल को अच्छी तरह से हमें मैश करके मिलाना है। आप चाहो तो चीनी ऐड कर सकते हो इसमें गुड़ की जगह पे, बट गुड़ अच्छा होता है इसीलिए मैं गुड़ ऐड किया है। और साथ में मैं ये दही भी मिला रही हूँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, मैश कर करके चम्मच की मदद से मैश करके इसको मिला लेंगे अच्छे से। चीनी मिलाने से कलर तो येलो आ जाता है, बट गुड़ ज़्यादा ही अच्छा रहता है, तो मैं ज़्यादातर केक गुड़ से ही प्रीफर करती हूँ और गुड़ वाला ही बनाती हूँ। तो इसको देखिए मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दे रही हूँ। और सूजी की फ्लेवर लेके ये गुड़ वाला केक जो हम mango pulp डालते हैं बहुत ही टेस्टी रहता है। इसमें ना तो कंडेंस मिल्क मिलाने की झंझट है, ना कोई एसेंस मिला रही हूँ, बिल्कुल प्योर नेचुरल। साथ में बस खुशबू के लिए इलायची का पाउडर ही डाल रही हूँ और साथ में एक आम का पल्प निकाल लिया था मैंने, इसको थोड़ा सा मिक्सी में पीस लिया था, तो इसी को ही मैं अभी डाल रही हूँ। अभी इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स करेंगे, मिक्सअप कर देंगे पूरे एक सार होने तक और उसके साथ हम इसमें सूजी फिर ऐड करेंगे। देखिए इसको अच्छे से मिक्स होना है। इसका कलर इसीलिए थोड़ा डार्क आ रहा है क्योंकि गुड़ मिला रही हूँ। चीनी मिलाने से बिल्कुल येलो ही आता है, बट इतना ही स्पंजी वो भी बनता है। अभी हम सूजी इसमें ऐड कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा करके सूजी ऐड करेंगे। आप लोगों को लग रहा है सोडा या बेकिंग पाउडर मैं नहीं मिला रही हूँ ये, लेकिन लास्ट में मिलाएंगे। हमेशा सूजी वाले केक में पहले ऐड नहीं करना है क्योंकि सूजी को हमें मिक्स करके थोड़ा सा रेस्ट होने के लिए रखना है। अभी ये सबको मिला रही हूँ मैं, आधा आधा करके मिलाया जो पूरी तरह से मिल जाएगा। तो बैटर कितना पतला हुआ है या गाढ़ी हुआ है वो चेक करके हमें इसमें थोड़ा सा मिल्क भी मिलाएंगे। ये अभी हम मिल्क पाउडर मिला लेते हैं, उसके बाद मिल्क मिलाएंगे। मैंने टोटल एक कप मिल्क लिया है, अभी आधा कप मिलाऊंगी इसमें। और जब रेस्ट करके 10 मिनट बाद निकालेंगे तो थोड़ा सा फिर मिल्क ऐड करना पड़ेगा आपको। सूजी क्योंकि सारा मिल्क को सोक कर लेगा, थोड़ा सा फूल जाएगा सूजी जब रेस्ट मिलेगा।
तो ये अभी मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है और उसको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना है। इसमें कोई एसेंस भी नहीं मिला रही हूँ मैं और वैसे ही बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इलायची का खुशबू आता है, आम का फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत अच्छा लगता है। देखिए थोड़ा सा आधा कप मैं मिल्क अभी ऐड कर रही हूँ और इसको ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 10 से 15 मिनट 10 मिनट भी कर सकते हैं 15 मिनट भी कर सकते हैं, इसको ढक के रेस्ट होने देना है ताकि सूजी उसमें फूल सके। क्योंकि आटा या मैदा लो तो बहुत ज़्यादा पलिश होता है वो, बट सूजी थोड़ा सा दानेदार होता है तो ये मिल्क के साथ और बाकी सामानों से के साथ ऐड होके थोड़ा सा फूलेगा, इसीलिए हमें इसको रेस्ट होने देना है। तो ढक के इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं, तब तक हमें केक टिन को ग्रीस कर लेते हैं, थोड़ा सा आटा छिड़क लेते हैं। ओवन को भी मैंने 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर चुकी हूँ। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर और सोडा लास्ट में ही। देख लेते हैं इसमें कैसा हुआ है। 10 मिनट बाद 10 मिनट हो चुका है। अभी देखिए 10 मिनट बाद इसका जो गाढ़ा है थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ीपन आ गया है, सारा जो मिल्क डाला था वो सब सोख कर लिया है, इसीलिए बाकी का आधा कप हमें इसमें ऐड करना पड़ेगा। ये बाकी का आधा कप मिल्क मैंने ऐड कर दिया है। अभी इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद ही हम बेकिंग पाउडर और सोडा एक एक चम्मच मिलाएंगे और उसको मिला के तुरंत फटाफट हमें मिक्स करके इसको केक टिन में ट्रांसफ़र करेंगे, क्योंकि एक बार सोडा या बेकिंग पाउडर मिलाने के बाद उसको ज़्यादा देर तक रखेंगे तो बैटर बैठ जाएगा, फिर केक फूलेगा नहीं, स्पंजी नहीं बनेगा। तो इसको मैं मिला रही हूँ फटाफट, उसको तुरंत इसमें ट्रांसफ़र करेंगे केक टिन में और ओवन में डालेंगे। ओवन को मैंने 200 डिग्री सेंटीग्रेड में पहले से 10 मिनट से प्रीहीट करके रखा है, बट जब केक उसमें डालेंगे तब हम इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेड कर देंगे। केक टिन को थोड़ा सा ऐसे टैप करना पड़ता है क्योंकि थोड़ा सा एक्स्ट्रा एयर जो होता है वो बाहर रिलीज हो जाए बोल के। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ और इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेड में आधे घंटे के लिए बेक करेंगे और बेक होने के बाद आधे घंटे बाद एक बार चेक कर लेंगे चाकू से, बीच में से पका कि नहीं, अच्छी तरह से बेक हुआ कि नहीं देखने के लिए, और उसके बाद निकाल लेंगे। तो ये बेक होने देते हैं। देखिए आधे घंटे बाद ये कितना स्पंजी और कितना अच्छा बना है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा रहता है। आम का फ्लेवर, इलायची का खुशबू, बिल्कुल प्योर घर की सामानों से, कोई कंडेंस मिल्क की ज़रूरत नहीं है, कोई एसेंस की ज़रूरत नहीं है, पूरा प्योर नेचुरल और बहुत ही अच्छा बनता है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए कैसा लगता है। और इसका कलर पे मत जाइए, गुड़ बहुत ही हेल्दी होता है तो इसीलिए गुड़ डाला है मैंने। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.